इस सर्किट डायग्राम के पीछे मेरा जो पर्पज़ है वो ये है कि मैं एक कॉमन सॉल्यूशन के रूप में इस वीडियो को बना रहा हूँ। जैसे कि कुछ ऐसे एडाप्टर आते हैं जहाँ पे अगर एडाप्टर फॉल्ट हो जाता है और वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड उसमें स्पेस नहीं होते हैं, तो स्पेस नहीं होता है तो उस समय अगर उसमें ये मान लीजिए फायर हो गया, आईसी जो भी आईसी उसमें लगी है और कम एम्पियर का है, या बहुत ऐसे मदरबोर्ड पे या पीएफसी पावर सप्लाई पे जहाँ पे हमको बहुत ही कम एम्पियर की सप्लाई चाहिए, उस जगह के लिए हमने एक सोल्यूशन निकाला है जो ये है। इसमें आप बहुत ही अच्छे तरीके से इसे कहीं भी आप एक मॉड्यूल के रूप में यूज कर सकते हैं कि जैसे आपके पास कोई अडाप्टर आता है तो हमने देखा है कि इसके ऑप्शन के अलावा मार्केट में अभी इसका जो है कोई अदर ऑप्शन नहीं है कि जो एक आईसी बेस पे, क्योंकि आईसी बेस में क्या होता है इसमें आपको स्पेस ढूंढने पड़ेंगे जो कि किसी अडाप्टर में ज़रा सा भी स्पेस नहीं होता कि उसमें अदर जगह पे जो है इसको शिफ्ट कर दिया जाए। उसके लिए हमने जो है ये ऑप्शन निकाला है और यह आपको काफ़ी हेल्प करेगा, कई जगह हेल्प करेगा। आप इसके डिटेल में जाएंगे, गूगल पे इनकी पीडीएफ ओपन करेंगे, पीडीएफ में आप देखेंगे तो इस इसके फीचर को देखेंगे तो इसमें इतनी खासियत है जो कि आपको अदर आईसी जो है उसमें ना देखने को नहीं मिलेगा। अलग-अलग आईसी के अपने अलग-अलग फीचर होते हैं। तो ये कम एम्पियर पे जो हमारा ये जो कॉमन सॉल्यूशन था तो इसके लिए मैंने इसे बेटर ऑप्शन समझा। यहाँ पर देखें, यहाँ ये जो पिन नंबर दो है, ये है पिन नंबर एक, ये है पिन नंबर दो, ये सी एस यानी करंट सेंसिंग पिन है। यहाँ से आप अपने अनुसार इसकी करंट को कम या अधिक कर सकते हैं। यहाँ जैसे एक रेजिस्टेंस ऐसे बढ़ा के या रेजिस्टेंस की वैल्यू को कम अधिक करके और इस तरीके से इसके करंट को आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये सोर्स से रिलेट कर रहा है अंदर से, और ये है ड्रेन तीनों, ठीक है। अब यहाँ पर देखें, ये जैसे एरर डिटेक्टर सेक्शन है जहाँ पे वोल्टेज को डिटेक्ट किया जाता है यहाँ से जो भी आउटपुट पे। अगर आपको यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट लेना है तो ट्वेल्व वोल्ट के हिसाब से इसके कैलकुलेशन करके आप निकाल लें रेजिस्टेंस की वैल्यू, और इसके जो डिवाइडर सर्किट है इसके रेजिस्टेंस के वैल्यू कैलकुलेशन करके निकाल सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको फाइव वोल्ट चाहिए तो भी आप इसके कैलकुलेशन करके, यानी इस ऑप्टोकपलर के अनुसार इसका कैलकुलेशन करना होगा और इसके अनुसार यहाँ पे इस डिवाइडर रेजिस्टेंस का कैलकुलेशन करना करना होगा। वो हम आपको आगे बताएंगे जब पावर सप्लाई का और डिटेल कि कैसे आप किसी भी जगह पे जो है इसे एक मॉड्यूल के रूप में लगा सकते हैं।
किसी जगह पे नहीं, हाई एम्पियर की जगह पे नहीं, हम उसका एक अलग सॉल्यूशन बताएंगे। अभी हमारे पास कई ऐसे ऑप्शन हैं जो आपको काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि इस समय जो भी कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन हो रहे हैं, मदरबोर्ड हुए या पावर सप्लाई हुए, वो उसको रिपेयर करने में अब एक स्पेस की ज़रूरत होती है जो कि बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है स्पेस को मैनेज करना। उसको देखते हुए हमने जो है इस समय का जो लेटेस्ट वर्जन है उसको हमने जो है बताने का प्रयास किया है।